नमस्कार, Dharm Gyan में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह विश्वविख्यात सुदर्शन चक्र ज्योतिष आचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी। सर, एक बार फिर आपका स्वागत है।
नमस्कार।
संत बेत्रा जी ने कैंची धाम से ही मेरे साथ Rahul Gandhi को लेकर या फिर कहीं की पार्टी को लेकर एक बड़ी भविष्यवाणी की थी। संत बेत्रा जी ने कहा था जो कि Rahul Gandhi ने अध्यक्ष पद से इस्तीफे की पेशकश की और अब पार्टी का अगला अध्यक्ष या तो एस इनिशियल से होगा या फिर ए इनिशियल से। नतीजन आज एस इनिशियल यानी कि Sonia Gandhi को बतौर अंतरिम अध्यक्ष पार्टी का चुन लिया गया है और अब उनके चुनने के बाद उन्नीस साल उन्नीस सालों तक उन्होंने पार्टी संभाली और एक बार फिर उनके हाथों में पार्टी की बागडोर आ गई है। और ऐसे में क्या कहता है Congress का भविष्य, आने वाले पाँच सालों में किस तरह से Congress का प्रदर्शन रहने वाला है, आइए एक बार जानते हैं संत बेत्रा जी से।
देखिए, आगामी पांच स्टेट के जो पांच राज्यों के जो चुनाव हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए एक सुदृढ़ आपका एक्सपीरियंस बंदा चाहिए था जो दे, आपकी पार्टी की कमान को संभाले। तो पांच राज्य आपके सामने हैं, जे एंड के, महाराष्ट्र, दिल्ली, हरियाणा और झारखंड। तो ये पांचों राज्य जो हैं बहुत वैल्यूड हैं और इनको मद्देनज़र रख के उनको ये डिसीज़न लेना पड़ा। जो भविष्यवाणी हमने की थी ए पब्लिक एस इनिशियल से आपका पार्टी का अध्यक्ष होगा और Rahul Gandhi जी आपका जो है अध्यक्ष पद नहीं स्वीकार करेंगे, इसकी भविष्यवाणी हमने कैंची धाम से की थी और ये वाली भविष्यवाणी ए ओब्लिक एस वाली जो है वो यहीं से की थी, नोएडा से। तो अभी वर्तमान में जैसे आपने पूछा, क्योंकि इस टाइम जो Congress की स्थिति है वो बहुत डामाडोल है। एक तो वो अध्यक्ष चुनने में भी अभी तक वो अध्यक्ष नहीं चुन पाए। She is interim president तब तक के लिए जब तक ये इलेक्शन है, और इंटरिम प्रेसिडेंट बनने के बाद ये इलेक्शन पांच इलेक्शन को मद्देनज़र रख के जो जनवरी फरवरी तक चलेंगे उनका सिलेक्शन हुआ है। और क्योंकि she is very experienced तो वो अपना योगदान तो देंगे, लेकिन जो इस टाइम लहर चल रही है, देखिए मैंने पहले भी बोला था कि चार महीने की लहर ने, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, चार महीने की लहर ने BJP को थ्री नॉट थ्री पकड़ा दी, तीन सौ तीन सीट्स दी और एनडीए को आपका जो है थ्री फिफ्टी फोर सीट मिली। क्योंकि इस टाइम जो मोदी जी ने बहुत ही प्रोएक्टिव डिसीजंस लिए जिसकी किसी को उम्मीद नहीं थी, कश्मीर में थ्री सेवेंटी और थर्टी फाइव ए का खात्मा, ट्रिपल तलाक का विधेयक पास होना और 370 और 35 ए का पास होना, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और ये जो है राष्ट्रवाद की जो लहर है इसको सुदृढ़ करेगी। और यहाँ मैं एक सजेशन देना चाहूँगा कि पार्टी को अब जो है जम्मू एंड कश्मीर में और इन पाँच स्टेट्स में हर घर पे भगवा लगवाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राष्ट्रवाद की लहर अगर तीन या चार महीने में आपको थ्री नोट थ्री दे सकती है तो इन पाँचों स्टेट्स के इलेक्शन में डेफिनेटली क्लीन स्वीप होगा। इवन जम्मू एंड कश्मीर जैसी स्टेट में BJP जो है, जैसा मैंने भविष्यवाणी की थी कि 42 प्लस सीट्स लेगी, मतलब पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी। इसी तरीके से महाराष्ट्र में जो मैंने भविष्यवाणी की है कि BJP जो है वो 150 प्लस माइनस 10 और BJP की सहयोगी शिवसेना 70 प्लस माइनस 5 सीट्स लेंगी और वहाँ पे एनसी या Congress का अगर गठबंधन होता है, अगर Congress के प्रेसिडेंट Sonia Gandhi नहीं होती तो वहाँ पे ये गठबंधन नहीं होना था। शरद पवार जी कभी भी जो है Congress के साथ गठबंधन नहीं करते, लेकिन अब जो है ये साफ नज़र आ रहा है कि मध्य प्रदेश में गठबंधन होगा। अगर गठबंधन होता है तो उस गठबंधन का वही हाल होगा जो हाल आपका यूपी में सपा और बसपा का हुआ। That is NC और Congress का गठबंधन 66 को के आंकड़े को क्रॉस नहीं कर पाएगा। हरियाणा में भी बहुमत की सरकार बनने जा रही है, एवं दिल्ली में बहुमत की सरकार बनेगी, जिसकी भविष्यवाणी रिकॉर्ड हो चुकी है, बहुत जल्दी ही आपको मिल जाएगी। और साथ में झारखंड में भी पाँचों स्टेट्स में जो है BJP सरकार बनाने जा रही है। अब माननीय सोना, Sonia Gandhi जी के आने के बाद क्या फ़र्क पड़ेगा वो देखने वाली बात है, लेकिन बहुमत की सरकार बनेगी। अब ये तो Sonia Gandhi जी का जो पास्ट है, जो उन्होंने 19 साल का जो टेन्योर जो अपना ऐसे प्रेसिडेंट का जो Congress का जो दिया, उसमें उन्होंने देश को या अपनी पार्टी को कहीं नीचा नहीं दिखने दिखने दिया। लेकिन अभी Congress की अंदरूनी जो स्थिति है बड़ी डावाडोल है। Congress में से ही ऑब्जेक्शन आ रहा है कि फिर गांधी परिवार, और ये गांधी परिवार अगर आप देखते हैं लास्ट के 72 इयर्स में 80% टेन्योर जो है पार्टी प्रेसिडेंट का Congress का ही रहा है। 20% में छुटपुट कहीं आपके जो आपके इसमें मीडिया में भी दिखा रहे थे वो दिखा मान अंडर 20%। अभी जो करंट पोजीशन है, she is interim president for Congress and she will be till the elections, that is February. फरवरी के जो नतीजे आएंगे इनको पद छोड़ना पड़ेगा। फरवरी के नतीजों को देख के इनको पद छोड़ना पड़ेगा। फिर जो आपका जो Congress का प्रेसिडेंट आएगा, अगेन he will be और she will be with R oblique A initial.
यानी कि सर हम ये समझें कि पहले आपने बोला था कि ए और एस इनिशियल से बनेगा अध्यक्ष, जो कि एस इनिशियल से Sonia Gandhi बन चुकी, लेकिन अंतरिम अध्यक्ष, और अब जो चुनाव होगा पार्टी में और उनके बाद जिसे चुना जाएगा वो आर इनिशियल से होगा और ए इनिशियल से।
ए देखिए, ए अभी आया नहीं है पिक्चर में, अभी पिक्चर में आए हैं माननीय मोतीलाल वोहरा जी एम, और अब आ गई हैं एस। तो ए और एस का जो प्रेडिक्शन किया था एस आ गया, लेकिन she is again interim, she is not a president for Congress, she is only for elections till Feb. और फेब के जब रिजल्ट आ जाएंगे इलेक्शन के, she will have to resign, because इस टाइम जो है Congress की अंदरूनी हालत ठीक नहीं है। अभी इन पांच राज्यों के चुनावों में और उसके बाद भी, क्योंकि इनका जो एजेंडा होगा राष्ट्रवाद के अगेंस्ट, अगर आप कुछ बोलेंगे तो that will be against the nation, और being in opposition you will have to counteract. जो भी राष्ट्रवाद के लिए बात बोली जाएगी उसका कहीं ना कहीं आप तोड़ निकालने की कोशिश करोगे और जो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारोगे। राष्ट्रवाद एक ऐसा मुद्दा, उसके अगेंस्ट कोई भी बोल के सक्सेसफुल नहीं हो सकता, कितना भी इंटेलिजेंट हो, कितना भी जीनियस हो। तो इसलिए ये बहुत बड़ी चुनौती होगी। और पांच स्टेट के जो रिजल्ट अगर ठीक नहीं आते तो she will have to resign, and then R या ए इनिशियल से Congress की बागडोर संभाली जाएगी। इसमें मैं एक चीज़ और ऐड कर देता हूँ, ए इनिशियल से उनके पास अभी जो है दो तीन अच्छे नेता हैं जिनकी छवि बिल्कुल साफ है, तो उसमें ये भी हो सकता है कि Congress बहुत बड़ा चेंज करे, कोई मुस्लिम नेता को भी पार्टी का अध्यक्ष बना सकती है।
सर, आपके साथ मैंने कई बार Sonia Gandhi जी की कुंडली का विश्लेषण भी किया है और मैं ये जानना चाहती हूँ जो कि दिसंबर तक, आपने कहा कि दिसंबर तक तो रहेंगी, इस बीच पांच राज्यों में चुनाव भी होगा।
नहीं, फरवरी तक रहेगा चुनाव, जो है जनवरी फरवरी तक चलेगा। जम्मू एंड कश्मीर और आपका दिल्ली, ये जो है जनवरी फरवरी तक चलेंगे।
लेकिन जब तक पद पे Sonia Gandhi रहती हैं तब तक उस उस अंतराल के बीच मैं ये जानना चाहती हूँ कि अध्यक्ष पद की कुर्सी में जो अब Sonia Gandhi बैठ चुकी हैं तो पार्टी का इस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या इसका उन्हें फ़ायदा मिलेगा नहीं मिलेगा पार्टी को कहीं?
बिल्कुल फ़ायदा मिलेगा, पार्टी को मोटिवेशन मिलेगा, जो बिल्कुल हार्डकोर कांग्रेसी हैं उनको प्रोत्साहन मिलेगा, they will be motivated. लेकिन वहाँ पे भी दो धड़े हैं, परिवारवाद, गांधीवाद, गांधी फैमिली को दिमाग में रख के अब जो नई पीढ़ी है वो ये नहीं चाहती है। आप देखिएगा कई आपके युवा नेता जो है इस कारण छोड़ चुके हैं Congress को, और आगे जो है इसका इफेक्ट जो है पांच राज्यों के चुनाव के जब नतीजे आएंगे तो इनको फोर्सिबली रिजाइन करना पड़ेगा, और तब जो आएगा बंदा वो नॉन गांधी परिवार से होगा।
सर, बहत्तर साल की Sonia Gandhi इस बीच क्या आ, उन्हें स्वास्थ्य संबंधित दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है? क्योंकि आपके साथ जब मैंने उनकी कुंडली डिस्कस की तो आपने कहा था कि स्वास्थ्य संबंधित तो इन्हें बहुत परेशानी रहेगी।
देखिए, स्वास्थ्य के लिए मैंने पहले भी उनके लिए जो है भविष्यवाणी की थी, और इन इलेक्शन में उन्होंने जो है बागडोर जो Rahul Gandhi, माननीय Rahul Gandhi जी को दी थी, उसका कारण यही था कि वो उस तरीके से एक्टिवली जो है पार्टी में अपनी सर्विसेज नहीं दे पा रही थी। अब तो मजबूरी वाली बात है, क्योंकि Rahul Gandhi जी के अलावा पार्टी को कोई अध्यक्ष पद के लिए नज़र नहीं आ रहा है, और कोई ऐसा है भी नहीं है जो आगे बढ़ के बोला कि नहीं I am capable, I can handle it. तो अल्टीमेटली जो है आपका गांधी परिवार को ही आना पड़ा। जो अब जो गांधी परिवार वाला, वो जो आपका मोदी जी का जो मेन वो था ऑब्जेक्टिव, Congress विहीन भारत, Congress विहीन तो नहीं कह सकते, लेकिन गांधी परिवार विहीन भारत का जो जो सपना है वो इन पांच इलेक्शन के बाद पूरा हो जाएगा, क्योंकि नेक्स्ट जो प्रेसिडेंट आएगा आपका पार्टी का, वो आर या ए से होगा और वो होगा नॉन गांधी।
सर, इस बीच मैं ही जान, मेरे दर्शक ये ज़रूर जानना चाहेंगे, आपने कहा कि आर और ए इनिशियल से, क्या आर से तो Rahul Gandhi भी आते हैं, क्या दोबारा भी तो पार्टी उन्हें कर?
देखिए, हो सकता ये भी हो सकता है। देखिए, एस के बारे में तो कोई नहीं जानता था, जबकि मैंने बोला है कि आपका नॉन गांधी होगा, लेकिन ये भी हो सकता है। एस के बारे में किसी ने सोचा नहीं था। जब वो उन्होंने बागडोर रिज़ाइन कर दिया और राहुल जी को संभलवा दी, तो कहीं दूर दूर तक ऐसा नहीं था कि Sonia Gandhi जी दोबारा इस कमान को संभालेंगी, लेकिन उन्होंने संभाला। तो ये हो सकता है कि फिर दोबारा जो है Congress भक्त जो हैं, गांधी परिवार के भक्त जो हैं, वो फिर हाथ जोड़ के खड़े हो जाएं।
चलिए सर, हमसे बातचीत करने के लिए और जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ संत बेत्रा जी, जिनकी भविष्यवाणी एक बार फिर सच साबित हो गई है। Sonia Gandhi ने पार्टी की कमान संभाली है, लेकिन Sonia Gandhi के बाद संत बेत्रा जी ने एक और भविष्यवाणी की है, जो कि वो अंतरिम अध्यक्ष बनी है। उनके बाद जो अगला पार्टी का जो नया अध्यक्ष होगा वो एस, माफ़ कीजिए, ए इनिशियल से होगा या फिर आर इनिशियल से होगा। फिलहाल तो ये वक्त ही बताएगा। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त और Dharm Gyan के साथ आप हमेशा यूं ही बने रहिए।